हलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल तो यह मेरा पहला व्लॉग वीडियो है आई डूंट आई डूंट नो व्लॉग वीडियो में जो है वो क्या-क्या अप्लोड किया जाता है यहां पर सबसे पहले मैं अभी जो इस वक्त अपने रूम में कड़ी हूं और मैं आपको बता दू रूम बैट थोड़ा देख सकते हैं आप सब कुछ थोड़ा बिखरा हुआ तो अभी देखते हैं यह विंडो मेरे रोंग की विंडो दिन का समय है तो लाइटिन उतनी अच्छी नहीं है अब देख सकते हैं यह मेरे विंडो से थोड़ा बाहर का जो एरिया है वो कुछ इस तरह से दिखता है यहां पर अब मैं जा रही हूं अपने बैड को थोड़ा सा क्लीन क जो की काफी ज़ादा जो है वह भी करा लो रहा वहा है कि बढ़ते हैं यहां पर इस साइट моATOR मेरा वाशरूम है कला मैं इसे अभी करी हूं क्योंकि इसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं यह है मेरा study room के यहां तो आप देख सकते हैं यह मेरा sorry study table अभी just मैंने अपनी पढ़ाई जो है वो करके finish की है और उसके बाद मैं यह video जो है shoot कर रही हूँ तो यह मेरा study table थोड़ा भारा भारा सा है अब मैं जा रही हूँ अपने bedroom का जो bed है उसको सही करने काफी जादा जो है वो बिखरा सा लग रहा है तो फटा-फट से मैं इसको ठीक कर लेती हूँ तो यहाँ पर मैंने अपने bed को देख सकते हैं बिलकुल अच्छे से जो है वो clean कर लिया है यह आप देख लीजे बिलकुल अच्छे से मैंने bed sheet को बिचा दिया है चलिए मैं आपको अपने room का हर एक corner जो है वो दिखा देती हूँ कि कहा पर क्या चीज है तो सबसे पहले चल आगे अगर हम बढ़ते हैं तो जिस्ट बाजू में एक stand है जिसमें मेरी books जो है बो रखी हूँ है मैं आपको नीचे से अच्छे से सारी books दिखा देती हूँ तो यह देख लीजिए इस आपर कुछ सामान भी रखा हो बट books भी रखी हुई है तो उपर काफी जादा सामान है जिसको मैं भी दिखाना तो यहां पर देख सकते हैं मेरा बुक स्टैंड है तो आगे अगर हम बढ़ें तो इसके बाद बगल में मेरी जो है वो आलमीरा रखे हुए अलमारी इसमें मेरे कपड़े हैं और कुछ सामान भी रखा हुआ है बाजू में एक स्टूल है इस पर वोन वगेरा यह है मेरा अब देख सकते हैं मेरी विंडो है इस थोड़ा यहां पर अंधेरा सा विउ आ रहा है बट कोई नहीं यह देख सकते हैं यह है मेरी विंडो इसके बगल में यहां पे जिस बिल्डो की ही आगे नीचे एक शू स्टैंड रखा हुआ है चोटा सा जिसमें में अपने शू यहां पर एक फैन है इसके बाद आता है मेरा ड्रेसिंग टेबल तो यहां पर है मेरा ड्रेसिंग टेबल आप देख सकते हैं यह रहा मेरा ड्रेसिंग टेबल और ड्रेसिंग टेबल के ऊपर जो है कुछ देख सकते हैं आपकी फोटो लगी हुई है मेरी कुछ कॉलेज की फोटो लगाना बाकी है और यह है जस्टिस के बगल में मेरा पेडरूम के अंदर एक वाश्रूम दिया हुआ छोटा सा अभी थोड़ा क्लीनिंग बाकी है तो मैं भी अंदर का नहीं दिखा रही हूँ फिर उसके बगल में छोटी सी फोटो फ्रेम है यह रहा मेरा पूरा पसंद आया होगा थोड़ा सा भारा सा है बट क्या करें रूम थोड़ा सा छोटा है और सारी चीजे थोड़ी पास पास है बट यह मेरा रूम है तो अभी मैं अब जाने वाली हूँ ब्रेकफास्ट करने ब्रेकफास्ट के बाद अब हम फिर आफ्टर ब्रेकफास्ट मिलें साधो अभी माय जा रही हूँ trabalने, तिल देन गल्त करने मैंने अपना ब्रेख्वास्न कर लिया है कह वाँ मैं नौन समझ लए रहाव मैं किया करूँ तो सोच रही वापस से वीडियो कर रो मैंने ब्रेक्वास्न कर लिया है यहां पर मैं यह भी बताना चाहूँगी कि मैंने मार्केट से अभी कुछ टाइम से बहुत सी चीजे जो है वो खरीदी हुई है पर्चिस की हुई है उसका एक हॉल वीडियो मैं कल तक या पर्सो तक अपलोड करूँगी उससे आप लोग जरूर देखियेगा मैं ऑनलाइन ज्यादा चीजे तो नहीं खरीदी हुई है या कुछ जो है वो लोकल मार्केट की है बट जो भी चीजे है आप लोग को जरूर पसंद आएंगी आप लोग जरूर देखियेगा और आ आज के लिए तो फिलाल इस वीडियो में बस इतना ही एक टाइप का मेरे रूम का इंट्रोडक्शन वीडियो था एक बार जब आज क्योंकि मेरा रूम उतना जादा भी साफ नहीं है मुझे टाइम नहीं मिल पार अपने स्टडी के चलते तो जब मेरा रूम अच्छे से क्ली हो जाएगा सारी चीज अच्छे से सेटल हो जाएंगी उसके बाद एक बार और में अपने रूम का वीडियो जो है वो बनाऊंगी तब तक के लिए आज इस वीडियो में बस इतना ही कल फिर मिलते हैं तिल दैन बाई